इन दिनों इंटरमिटेंट फास्टिंग का ट्रेंड खूब देखने को मिल रहा है। कई नामी गिरामी सेलिब्रिटीज भी इंटरमिटेंट फास्टिंग करते देखे गए और उनकी weight loss की सक्सेस स्टोरीज भी हमने खूब सुनी है। इसका सीधा मतलब यही है कि इस तरह की फास्टिंग की मदद से वजन कम करने में काफी मदद मिलती है। इसके अलावा इंटरमिटेंट फास्टिंग का मेटाबॉलिक हेल्थ पर अच्छा असर पड़ता है, जैसे ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल का स्तर सामान्य रहता है। खासकर जो लोग इंटरमिटेंट फास्टिंग के साथ साथ एक्सरसाइज भी करते हैं, उन्हें मोटापे से संबंधित बीमारी होने का रिस्क भी कम होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भूख पर कंट्रोल पाने से वजन नियंत्रण में मदद मिल सकती है? इंटरमिटेंट फास्टिंग इसी का एक प्रभावी तरीका है। सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि इंटरमिटेंट फास्टिंग किसी तरह की डाइट नहीं है, बल्कि ये एक तरह का डाइट पैटर्न है। अगर आप वजन कम करने के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रहे हैं तो हमेशा सावधानी के साथ इसकी शुरुआत करें। कई तरह से होती है intermittent fasting. Intermittent fasting follow करने के लिए 3 विंडोज होती हैं, जैसे कि एक विंडो होती है जिसमें आप 16 घंटे फास्ट रखते हैं और बाकी 8 घंटे खाते पीते हैं। वहीं दूसरी विंडो होती है जिसमें आप 14 घंटे फास्ट रखते हैं और बाकी 10 घंटे खाते पीते हैं। और तीसरी विंडो में आप 12 घंटे फास्ट रखते हैं और बाकी के 12 घंटे में खाते पीते हैं। इसमें से ही एक साइकिल आपको फॉलो करनी होती है और इसी साइकिल को दोहराया जाता है। कुछ लोग 16 घंटे के लिए फास्ट रखते हैं और बाकी 8 घंटे खाते पीते हैं, लेकिन आपको शुरुआती दौर में ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले आप 12 घंटे खाएं और 12 घंटे फास्ट रखें। इसके बाद धीरे धीरे जैसे समय बीते और आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग की आदत हो जाए, तब आप फास्टिंग टाइम को बढ़ा सकते हैं। फास्टिंग करने का सही तरीका। फास्टिंग के लिए सबसे पहले आप तीनों विंडोज में से किसी एक विंडो को चुन लें और फिर सही खाने की चीजों को चुनें। दूध और दूध से बनी चीजों को शामिल करें। साथ ही फास्टिंग टाइम में ज्यादा पानी पिएं और अपनी हेल्दी मील को प्लान करें। अच्छा रिजल्ट पाने के लिए क्या करें? अगर आप इंटरमिटेंट फास्टिंग के लिए नए हैं तो छोटे फास्टिंग विंडो से आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं और समय के साथ साथ धीरे धीरे अपनी अवधि बढ़ाएं। हाइड्रेटेड रहने के लिए फास्टिंग के दौरान ढेर सारा पानी और अन्य कैलोरी फ्री ड्रिंक पिएं। साथ ही अपना फास्टिंग विंडो को तोड़ते समय शरीर को आवश्यक विटामिन और खनिज प्रदान करें। इसके लिए हेल्दी और पोषक तत्वों से भरपूर फूड को चुनें। इंटरमिटेंट फास्टिंग के साथ कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है, इसलिए एक ऐसा शेड्यूल चुनें जो आपके लिए काम करे और उस पर आप टिके रहें। और अगर आप अस्वस्थ महसूस करते हैं या किसी नकारात्मक दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो आप इसे फॉलो करने से पहले किसी डॉक्टर या किसी न्यूट्रिशन से कंसल्ट कर लें। इसके साथ ही ये भी ध्यान रखें कि जो लोग इस डाइट को फॉलो कर रहे हैं उन्हें भी इसे लगातार के बजाय 2-2 महीने के गैप में करना चाहिए। Bureau report, India public Khabar. फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें इंडिया पब्लिक खबर के साथ।